पीस, समाज समर्पित शेष्ठी, आलेखक, मन्सुक सल्ला, साहित्य प्रकार, रेखा चित्र विद्यार्थिमित्रो, आपने घणा पैसादार लोको ना जीवन विशे, तेमनी रहेणी कहेणी विशे, जोता साम्भणता होईये छिए तेमा घणा सम्रुद धिवान लोको एवा होई छे, जेव पोतानी सम्पत्ती नो महत्तम भाग, समाजने अरपण करी देता होई छे आपनने किटला एवा प्रख्यात वैपारियोंना नाम मली रहशे, जेने देश माटे, समाज माटे, उतानी सर्व सम्पत्ती दानमा आपी दिधी होई मित्रो, इवाज एक श्रेष्ठी नी जीवन जर्मर रजु करतो पाठ जोईये जेना आलेखट मन्सुक सल्लार छे, अने पाठनों साहित्य प्रकार रेखा चित्र छे इतिहास एवी विशिष्ट व्यक्तियोंनी नोंध लेचे, जयान्य माटे जीव्या होई जेमने नवी केडियों कंडारी होई एमना कारियोंने परिणा में समाज वेहत उँचो चड़ियों होई गुजरात मां उत्तम श्रेष्ठियोंनी हार मालार छे तेमा नान्जी कालिदास महता शिखर समान श्रेष्ठी हता श्रेष्ठी एटले सर्व श्रेष्ठ वैपारी अथवा सहुकार नान्जी भाई कालिदास महता और बंदर थी 40 किलोमिटर दूर गोहाना नामना नानकडा गाम्मा तारिक 70-11-800 सित्यासीना रोज जन में हाता प्रिमालपिता अने वच्चल माता जमना बाईना संसकारों पामें हाता नान्पण थी अन दीठेली भोई पर पग मुकवानी साहसिक्ता हती एक आले छाती वाला लोको कमावा माटे आफरीका जता तेर वर्ष्नी कुमली वय नान्जी भाईये युगांडा जवानु नक्की करिऊ महिनाओनी सफर वाहननी मुसाफरी एमा वच्चे तोफा नावियू हुआ थंब अने सड तूटी गया मृत्यू सामे देखातू हतू भूख तरस अने अनिश्चित भावी छतां तेमने हिम्मत जालवी तांडव वच्चे स्थिर्ता राखी बिमार साथियोंनी सेवा करी अने इश्वर उपर अडोल श्रद्धा राखी सफर पार करी एक किशोर माटे आ एवो अनुभव हतो के जीवन मा पची गमे तेवी कपरी परिस्थिती मा तेवो डग्या नहीं नवी नवी केडियों कंडारता रहा वच्चल एटले प्रेमार भोई एटले धर्ती कुवा थंब एटले वहाणना सड़नों मुख्या आधार स्थंब सड एटले वहाणना थामला साथे बंधातुं कपडूं अने अडोल एटले अडग एक आले युगांडा अने केन्या मा निरक्षर्ता गरीबी अने प्राथमिक कक्षानु जीवन हतुं नानजी भाई ये भोळी पन प्रेमार प्रजानों विश्वास जीत्यों खेती नो कक्को न जानना रे वन खेडेली धर्ती मा अजान्या प्रदेश मा कपास अने चा कौफी नी खेती शरू करी आप सूज अने सक्खत पुरुशार्थ थी सफळ थया पची केत की अने रब्बर ना विशाल खेतरों सर्जिया एक उद्योग तरीके कपास नो एवो विकास कर्यो के युगांडा रू माटे जग विख्यात बन्यो युगांडा नी आर्थिक प्रगती नो पायो नांजी भाईये नाख्यो शेरिडीनु वावेतर करावी ओगणी सो चौवीस मा लुगाजी शुगर फेक्टरीनो प्रारंभ कर्यो एक सदी पहला जापाननी टेक्नोलोजी अपनावी नवा युगनो प्रारंभ कराव्यो एम ने विपुल कमाणी करी युगांडा ना बेताज बाच्शाह तरीके ओडखाया साथे जज जे धर्तिये तेमने सम्रुद्धिया पी हती एने अनेक हाथे पाची वाली पुर्वा आफ्रीका माँ शिक्षण, संस्कारिता अने सम्रुद्धिना नवा पगरण माण्या उदार हाथे दान आपीने तेमने नर्सरी स्कूल आर्य कन्या गर्ल्स हाइ स्कूल लाइब्रेरी, टाउन हॉल, नगर उद्ध्यानो आर्य समाजना मंदिरो अने महिला मंडल भवनोनी स्थापना करी सौराष्टना नानकडा गामनो चार चौपडी भणेलो छोकरो उद्योग पती तरीके निवडी आव्यो तेना पाया मा सक्खत परिश्रम अने अडग आत्म श्रद्धा शे इतले तेओ अजान्य प्रदेश मा उद्योग सासिक तरीके सफ़ड थया अनेक राज पुरुषो, राजा महराजा, संतो अने सेवकोनी वच्चे रहा पन तेओ कदी सामान्य जनने अने ग्राम समाजने भूलिया नहीं कारण के आ पंच शील तेमना जीवन मा कायम टक्या हता सादू भोजन, सादो पहरवेश, सादू लखान, सादी भाषा अने उच्च विचार तेमा तेमना सहचारिनी संतोश बहन्नो सत्थवारो हतो अधळक कमाया, परन्तू पोताने ट्रस्टी समझीने आफरिका अने भारत मा समाज हितना अनेक उत्तम कारियों मा फालो आपयो अडधी सदी सुधी व्यापार उद्योगों विक्साव्या, स्थीर करया पची मात्रु भुमीनों रोण चुकव्वा, उद्योग धन्दा उत्रो ने सुपरत करी समाज उत्कर्ष माज बद्धो समय गाल्यों पंच शील, इटले पाँच प्रकारना नियम, सहचारिनी, इटले पत्नी आज थी साहिट वर्ष पहला तेमने पार्ख्यू हतूं, कि देश विदेश ना संशोधन कारों माटे अनुकूलता अने सगवड करवी जोई इमाटे तेमने मुंबई मा मरीन ड्राइव विस्तार मा श्री नांजी कालिदास महता इंटरनेश्चल हाउस नी स्थापना करी विकास माटे ना दर्वाजा खोल्या आफ्रीका पची तेमने सवराष्ट मा पोरबंदर विस्तार मा उद्योगोनु तारक मंडल रचियूं सवराष्ट ना अउद्योगिक विकास मा मोटो फालो आप्यो गांधी जी प्रत्य पूज्य भाव अने नारी शक्तिनो उदय एमना जीवन धेय बनया पोरबंदर मा भारत मंदिरनी स्थापना करीने भारतिय संस्कुरुतीने पोशन आपनार रुशियों अने संतोनु म्यूजियम रची तेमनों संदेशों उगती पेडी सुधी पहुँचे तेवूं गोठवियूं विज्ञान अने अवकाष ना उत्तम निदर्शन माटे तारा मंदिरनी रचना करी निदर्शन इटले निरंतर जोवूं गांधी जी माटे नानजी भाईना रदय मा अपार आदर हतो गांधी जीना जन्मस थल ने समारक रूपे आकार आपपा तेमने कीर्ती मंदिरनू जग विख्यात सर्जन करावियूं गांधी जीना अगणाहेशी वर्षना जीवनने ध्यानमा राखी ने अगणाहेशी फुट नी उचाईनू तलात्मक कीर्ती मंदिर देश विदेशना प्रवासियों माटे तिर्थ स्थान बनी गयोंँछे समारक इटले समरण अपावना रूप नांजी वाईनी स्पष्ट समझ हती के पुत्र पुत्री नी समानता अने जाती वर्णना भेदभाव वगर नी समाज रचना भारतने महान बनावशे ए माटे तेवने आर्य समाज माथी प्रेरणा लई गुरुकुल पद्धतीनु शिक्षण आपवा पोर बंदर मा आर्य कन्या गुरुकुलनी स्थापना उगणी सो चत्रीस मा करी आर्य कन्या गुरुकुलनो पायो एक हरिजन बाळाना हाथे नखावी अस प्रुष्यता निवारणनु सहसिक पगलु भर्यु हतु छल्ला हैशी वर्षमा कन्या गुरुकुल माथी 30 हज्जार थी वधारे कन्याओए डिगरीतों मेलवी छे तेना करताएं वधू नोंध पात्र एछे कि तेमने भारतिय संस्कुरुती ना उत्तम संस्कारों मेलव्या छे एवी कन्याओ देश विदेश मा दिवडी बनी प्रकाश पात्री रही छे कन्याओ गुरुकुल ने नांजी भाईना सुपुत्री सविता बहननू उत्तम मार्क दर्शन वर्षो सुधी मल्यू हतुँ निवारण एटले उपाय अत्वाईलाज नांजी भाईनी समाज सुधारणानी धगश अने द्रश्टी व्यापक हती शिक्षन द्वारा भेद भाव मुक्त अने धर्मना आडंबर्थी मुक्त समाजनी स्थापना थाए एवी एमने होश रती मानवताना मुल्यो माटे तेवो जीवन भर मत्या हता ब्याशी वर्षनी दिर्ग जीवन यात्रा मा तेवो पुरुशार्थ अने परमार्थ नो वडलो बनी गया हता तारीक पच्चिस आठ ओगणी सो अगणा सी तेर ना देवसे तेमने आ लोक छोड़यो त्यारे अनेक महनु भाववे तेमने श्रद्धांजली आपी हती तेमा गामडानी अभण बहनोनी अंजली सर्वोत्तम हती आज धरमनो थांबलो खरी पड़यो आडंबर इटले खोटो डोड पुर्वा अफ्रिकाना आर्थिक विकासमा अद्बुत फालो आपनार नांजी भाव कालिदास माटे युगांडाना प्रमुक मिल्टन ओबोटे भव्य अंजली आपता कहेलू नांजी भावना निधन्थी युगांडानी आर्थिक सम्रुद्धिमा महत्वनों फालो आपनार मित्र में गुमाव्योंचे तैमने करेला समाज उप्योगी कारियों कायम याद रहशे निधन एटले अवसान नांजी कालिदास महता वादल जिवा उम्दा अने रुण भाव वाडा श्रेष्ठी हता जेम वादला प्रुथ्वी उपर थी वराल रूपे पाणी लईने एक्ठूं करीने योग्य वक्ते परी प्रुथ्वी उपर वर्सावे चे तैम नांजी भाई कमाये लूं समाजने अरपन करता रहा समपत्ती कमानारा अनेक होय चे पन समाजने आवी हितकर रिते पाची वाडनार बहु थोड़ा होय चे नांजी कालिदास इवा विरल श्रेष्ठी हता रुण भाव इटले लेणा देनी अथवा लेवूं आपकूं हितकर इटले कल्यान कारी अने विरल इटले दुरलब मित्रों पाठमा वप्रायला इटलाक शब्दों ना विरुद्धार्थी शब्द जोईये सफल शब्दनो विरुद्धार्थी निश्वल दिर्गनो विरुद्धार्थी लगू निरक्षरनो साक्षर उतकर्षनो अपकर्ष अने निश्चित शब्दनों विरुद्धार्थी अनिश्चित थाए बै त्रण वाक्यमा उत्तर लखो प्रश्ण एक तेर वर्ष्णी किशोरवय नांजी ने दरियामा जती वक्ते के वो अनुभव थायो उत्तर तेर वर्षनी किशोर वय नांजी ने दरिया मा मुसाफरी करी ने युगांडा पहुचवानू हतु। प्रश्ण 2. नांजी भाई महता ना जीवन नो पंच शील सिद्धान्त जनावो। उत्तर नांजी भाई महता ना जीवन नो पंच शील सिद्धान थतों। सादूं भोजन, सादों पहरवेश, सादूं लखाण, साधी भाषा अने उच्च विचारो। आ सिद्धान्तोंने नांजी भाईये होताना जीवन मा सदाने माटे जालवी राख्या हता। तेमने सामान्य जनो, ग्राम समाज, महिलाओ, अस्पृष्चता निवारण, शिक्षण संस्थाओ, वगेरे माटे जे सतकारियों कर्या, तेनी पाछल तेमना पंच शील सिद्धान तों जहता। साथ आठ वाक्यमा उत्तर लखो। प्रश्ण एक, नानजी भाई कालिदास महताने युगांडाना वेताज बादशा तरीके शामाटे ओलखाव्या शे। उत्तर, नानजी भाई कालिदास महताने हेतीनू सहजे ग्ण्यान नहतु। प्रश के सहच प्रश के सहच ऐसाऊ हRच़नाई कालिंग bisविज़ करना वे उत्यान थन्हold कालिए क्रभवद TVoss 5.6 तोंस उत्तर, आख कर भाई क захथ